यह हम लोग पिछले एक साल के करेंट अफेस देख रहे हैं जिसमें मैंने और कुछ टॉपिक्स डिस्कस किये आज हम देखने वाले हैं अवार्ड्स, रैंक्स, इंडेक्स, कोई रिपोर्ट है तो वो सारी किसीरे चीज है इसमें हिमाचल का क्या रैंक आया अगर हिमाचल में आया जैसे गुड़ गवर्नेंस इंडेक्स है तो उसमें जो बाकी के डिस्टिक्स है उनका क्या रहा ऐसे क्वेश्चन अक्सर एलाइड में और एच्चेस में पूछे जाते हैं एच्चेस हो गया नायबते सीलदार है हमाचल में जितने भी एक्जाम रहते हैं उनमें ऐसे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं तो यह आपको पता होने चाहिए स्पेशली अगर आप अलाइड का पेपर भर चुके हो और आने वाले टाइम में इसकी तयारी कर रहे हो तो एक साल के नाशनल इंटरनाशनल और हमाचल के करन्ट अफेज आपने कवर की होने चाहिए तो यह जो मैं करवा रही हूँ यह अविलेबल है इस मैगजीन में हम लोग ने फ्री मैगजीन यहाँ पर लॉंच किया है टेलेग्राम के उपर अविलेबल है वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करके प्रिंट आउट ज़रूर निकलवाईए ताकि सा साथ में पढ़ सको डिजिटली पढ़ना और ऐसे पढ़ना इस डिफरेंट तो एक प्रिंट आउट निकलवाऊ एक हाइलाइटर लो और साथ साथ में हाइलाइट करते जाओ मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से पढ़ना है जैसे आज हम लोग आपका यही अवार्ड रैं ही होती करन्ट अफैस उसको अपडेट करते रहते हैं फिर जो लोग अभी मेंस का रिजल्ट भी आने वाला है तो जो लोग इंटर्व्यू के लिए बिजाएंगे यह उनको भी काफी वहाँ पर हिल्फुल रहेगा क्योंकि करन्ट स्कीम्स हैं या आपका जो भी हम लोग प अभी हम लोग होम कमिंग 2.0 करने वाले हैं तो इसकी कोई भी अगर आपको डीटेल चाहिए तो आपकी जो नीचे दिये गए नामबर है इन पर कॉन्टाक्ट कर सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टेग्राम के ओपर भी जो हैं वहाँ पर बिंक कर सकते हैं तो चलिए पांच माचल के पुलिस ओफिसर्स को तो यह रिपब्लिक डेपर दिया गया था उनके डिस्टिंग्वेश सर्विस के लिए उनको पुलिस मॉडल यह आपका जो मेडल है वो दिया गया इनके नाम कौन-कौन से थे तो सत्वंत अत्वाल त्रवेदी राहुल शर्मा जितें कर लेना है कि best electoral practices award दिया गया 2022 में मतलब क्या है इसका कि जब आपके assembly के elections हुए 2022 में तो यहाँ पर जो electoral officers थे उन्होंने बहुत अच्छे से handle किया सारी की सारी चीजों को अच्छे से जो भी initiative चल रहे थे उनके उपर भी काम किया तो इसी के लिए यहाँ पर इनको यह award दिय बस इतना सा याद होना चाहिए इसमें से यह पढ़ना है तो पढ़ने को पढ़ सकते हो पर इतना important नहीं है voters day कभी मनाया जाता है तो 25 जन्मरी को आपका national voters day मनाया जाता है तो इस news में यही तो important है जो prelims में पूछे जा सकते है highlight किया आगे बढ़ गए जब paper आएगा उससे है कि हम लोग जो आपके environment है उसको भी save कर रहे हैं लेकिन साथ साथ में जो हमारी development है वो भी चल रही है तो यहाँ पर हिमकॉस्ट इसकी nodal agency है अगर आपको याद हो हिमकॉस्ट हिमाचल प्रदेश council for science and technology and environment यह वही है जो GI tag भी file करते हैं जब हम लोग को GI tag किसी भी चीज के लिए चाहिए होता है तो यह वाला department है यह आपका जो हमकॉस्ट इसको यहाँ पर file करता है यह इन्होंने बड़े सारे eco clubs खोल के रखे हैं school में as well as colleges में भी national green corps है जो की बच्चों को भी help करता है उनके दिमाग में यह चीज दालने के लिए that green efforts are very important right इसमें बड़ी सारी ची इसे जो की पता होनी चाहिए citizens को उसकी यहाँ पर awareness लोगों में डाली जाती है इस तरीके की innovative initiatives के उपर यहाँ पर काम किया जाता है जैसे आप यहाँ पर mains में अगर बात करें तो green हमाचल clean हमाचल इसका भी mention कर सकते हो next है हमारी news SGVN के बारे में सतलुच जल विद्युत निगम तो यह क्या है यह एक PSU है मैं काफी सालों से पढ़ा रही हूं इसले से तो मैं देखती हूं कि इनको बड़े सारे awards दिये जाते हैं basically यह है कौन यह hydropower generate करते हैं और यह dams बनवाते हैं ठीक है तो dams नेपाल में इनके पास बहुत सारी अच्छी technology है hydropower को generate करते हैं और हमाचल में बड़े सारे project जो है यह लोग यहां पर चलाते हैं एक PSU है इनका paper अलग से आता है उसको भी भर सकते हो गर आप भरना चाहते हो तो यहां पर इनको जो award दिया गया है वो है central board for irrigation and power award जो की best utility of hydropower project के नाप्ता जाकडी जो की कि नौर में है दूसरा है रामपूर जो की आपके शिमला में है तो कितनी इनकी power है यह माचल में सबसे बड़ा hydropower project है पंदरा सो मेगावाट का जो रामपूर वाला है यह 1412 मेगावाट का है यहां पर है दोनों ही एक ही river के उपर है उसका नाम है स सत्लुझ तो यह दोनों जो है सतलुज river के उपर यहां पर बने हुए हैं सेम वे में नेक्स्थ आपका न्यूज है गूरू द्रोना फि्जियो अवर्ड दिया गया है तो यह जैसा इसका नाम है यह फिजियो थेरिपी के उपर दिया जाता है जिनको दिया गया वो लेक च् जिसे मैं बता रही हूँ, यह अकसर पुछी जाती है, जैसे CCTNS है, Crime and Criminal Tracking Network System, अब इसमें हिमाचल को पिछले 3 साल से 1st आ रहा है, all over India, इसका मतलब है क्या, CCTNS है क्या, यह सेंटर का मेशन है, स्कीम है, जिसमें बेसिकली हम ना सारी चीजों को connect करना चाहते, जैसे बहुत सारे post office हैं, उनको connect करके रखा है, जितनी भी police vehicles हैं, उनको connect करके रखा है, जितनी websites हैं, government की, वो connect है, इससे क्या होगा, जितना भी crime का record है, या criminals का record है, वो एक जगा एक अठा होता है, for example, जैसे industrial area है हमाचल का, वहाँ पे काफी ज़दा crime रहते हैं, crime against women हमने सबसे ज़दा वहाँ पे देखे हैं, तो वहाँ पर अब उसको कैसे हमें, वहाँ पैसे देख लेते हैं कि बहुत सरी गाडिया चोरी हो जाती है, अब क्या होगा, वहाँ से कोई भी गाडी चोरी होती है, तो वो कहीं पर जाती है, सिंस वो network सारा का सारा connected है, वाया e-governance, तो क्या होगा, तो वो जल्दी पकड़ा जाएगा, crime, criminal, सब को ही अच्छे से track properly किया जा सकता है, अल ओवर इंडिया, central government का ये mission है यहाँ पर, अल ओवर इंडिया चल रहा है, लेकिन हिमाचल इसमें हमेशा first आता है, पिछले तीन साल से आ रहा है, तो ये बहुत अच्छा इहाँ पर एक initiative है, अब question जो है वो भी अच्छे इसके उपर पूछे जाते हैं, और पिछले कुछ स हालों से हम देख भी रहे हैं, कि जैसे हिमाचल के paperों में क्या होता है, statement डालते हैं बड़ी सारी, उन बड़ी सारी statement में से एक statement इसकी कोई होगी, तो ऐसा नहीं है कि इनमें हम लोग घुष जाते है current affairs में, लेकिन थोड़ा-थोड़ा इसको पढ़ना बहुत जरूरी होता ह जैसे award for SDVN के chairman नंदलाल शर्मा जी को यहाँ पर award दिया गया, फिर next आ गया, दो पक्का से पढ़के जाने, एक तो है, सोलन के एक film maker है और एक शिमला के director है, इन दोनों ने movies बनाई है, दोनों बड़ी famous हुई है, जो सोलन के film maker है, उनका नाम है प्रशांत गोयल, प्रशां festival में, ठीक है, एक यह है, एक थोड़ा नीचे होगा, इनका नाम है शिमला के director, इनका नाम है सिधार्थ चोहान और इनको दिया गया है अमर कॉलनी के उपर, कि चॉल में कुछ लड़किया रहती थी, उनके जीवन के उपर उननों ने यह बनाई है, अमर कॉलनी, तो यह new director from India का award दिया गया, तो यह दो तो at least याद करके जाने, इनके उपर question आने के chances अच्छे हैं, ठीक है जी, फिर इसमें हमने देखा कि शिमला के एक dentist है, उनको award दिया गया है, International Conference in Communicable Disease 2023, इनका नाम है विने कुमार भारतवाच, next है SGVN, फिर से सक्लुद जल विद्युद निगम को CSR के उपर award दिया गया, corporate social responsibility, यह क्या होता है, यह आप अल्रेडी पढ़ रहे हो, इसलिए मैं बहुत detail में नहीं जाओंगी, तो यह आपका है, फिर आ गया, यह हम लोग ने places में भी, दूसरे वाले section में भी देखा था, करसोग के farmers उनको पदमश्री दिया गया, तो पदमश्री जो है दिया गया है नेकराम जी को, नेकराम जी करसोग के रहने वाले है मंडी district में, क्यों दिया गया है, यह 9 अनाज का concept वापिस लेकर आए है, 9 अनाज का मतलब है कि पूरे साल भर में हम 9 different तरीके की चीज़े हराब कर देते हैं, उसको यहाँ पर बापिस से revive करता है, उसके लावा यह हमारी जो body है या हमारी health है उसके लिए भी काफी जादा helpful रहता है, हम लोग बोलते हैं कि millets जो है अपनी diet में include करना है, 2023 को year of millets भी कहा गया, तो बस उसी के लिए जो है यहाँ पर इनको पदमश् है, यह code o millet है, इनको हम लोग अपनी भाशा में कुछ और और भी बोलते हैं, कंगनी बोलते हैं, और कौनी बोलते हैं, इस तरीके के रहते हैं, ठीके जी, फिर next आ गया, हमाचल बिकम्स first hill state to provide tap water to every home, तो हमाचल देश का सबसे पहला state बना, यह क्या मतलब है कि हर घर में जल हो, अगर आपको याद हो, तो यह जल जीवन mission में बात की गई, 2019 में 15 अगस्त को इसको launch किया गया और इसमें बात की गई कि हर घर में जल होना चाहिए, जल होना चाहिए वो भी हर एक इनसान के लिए 55 लीटर जरूरी होता है एक दिन में, जो कि हर घर में आना चाहिए, तो यह mission यहाँ पर आगे बढ़ा और फिर अलग-अलग states ने इसमें कुछ चीजे जो है वो हासिल भी की, तो हिमाचल सबसे आगे बढ़के, जिसमें 2024 तक आते आते इस पूरे target को पूरा करना था, हमने इसको पिछले साल यहाँ पर पूरा कर दिया था, तो पहला state हिमाचल बन सवच भारत अभियान के अंतरगर, इसमें जो आपका सतलुत जल विद्युत निगम है, इन्होंने बड़ी सारी awareness drives लगाई है, जैसे हम लोग देखते हैं कि पौधार ओपन करना है, ऐसे plantation drives होती है, awareness के लिए बच्चों में awareness, या बड़ों में अलग-अलग जगा जो है इस के लिए हम लोग कर देते हैं कि यहां पर जो है गंद नहीं डालना है और अच्छे से इसको साफ सुथरा बनके रखना है, तो हम लोग उनके लिए भी अलग-अलग initiative शुरू करते हैं, तो इस तरीके से, इसके साथ-साथ में उन्होंने कुछ और भी campaign शुरू किये थे, जै इस तरीके से, इन्होंने काफी सारे drives चलाये थे और इसके लिए इनको यह स्वच्ता पखवाड़ा award दिया गया, तो आगे भी अगर पढ़ना है आपको तो पढ़ सकते हो, जैसे यह है, खुद पढ़ लेनी है, magazine बाकी मैं पूरा का पूरा नहीं करवाउंगी, जैसे यह ह पूछा गया है, तो अब जो है, 2022 वाला हम लोग पढ़ेंगे इसमें, ऐसे होता ना, 22 की रिपोर्ट जो है, वो 23 में आती है, अभी 23 वाली रिपोर्ट जो है, वो 24 में आएगी इस तरीके से, तो यह वाला अभी पूछा जाएगा, अगर पूछा गया तो, प्रॉबर्ली पूछा जाएगा, इसमें टॉप 3 पोजिशन याद होनी चाहिए, पहली है कांगडा की दूसरी है, हमिरपूर की तीसरी है, लहौल एंस पीती की, इसमें फिर साथ-साथ में जो है, पैसे में मिलते हैं, जैसे जो फरस्ट आया, कांगडा आया, फरस्ट इसको 50 लाक रुप कि किस पैरमेटर पर देते हैं, तो इसमें 8 थीम होती है, 19 focus subject होते हैं, और 20, 90 indicators होते हैं, थीम बेस चलते हैं, जैसे कि 8 themes की बात कर लेते हैं, थीम होता है, essential infrastructure के हमारे पास में जो basic infrastructure है की cold stores होने चाहिए, agriculture की बात करें तो या economy की बात करें तो bank होने चाहिए, अगर हम गया support to human development, social protection, crime कितना है, women and children को कैसे treat किया जा रहा है, crime, law and order, environment, transparency, accountability और economic performance, इन सारे चीज़ों को मिला कर आपका good governance index दिया जाता है, जिसमें कांगडा ने top किया, so इसी तरीके से आपने सारी की सारी news पढ़ लेनी है, इसमें important चीज़े highlight कर लेनी है, बहुत highlight भी ने करना है, और अच्छे से अपने आगे इसको, जबी भी पेपर में जाओगे, उससे पहले देख के जाना, क्योंकि अच्छा खासा portion जो है वही यहां से पूछा जाता है, so और कोई भी किसी भी तरीके के doubts रहते हैं, comment कर सकते हो, या फिर मुझे जो है personally भी, आप call कर सकते हैं, उपर यहां पर हर एक जगा number है, तो आप यहां पर किसी को भी contact कर सकते हो, so thank you for watching and I wish you all the very best.